एक ऐसी वेब सीरीज जो हवस और हैवानियत दोनों में बैलेंस बना के चलती है, उसका ट्रेलर आ चुका है। ये वेब सीरीज रिलीज होने वाली है सुन लो जून को, और वेब सीरीज का नाम है house of the dragon season two. अब जिन लोगों को नहीं पता है कि house of the dragon क्या है, उन लोगों को बता दूं कि तुमने game of thrones का तो नाम सुना ही होगा, ये उसकी प्रीक्वल है। और प्रीक्वल ही नहीं, ये उसमें चार कदम आगे है। जैसे उसमें रिश्तों का पता नहीं चलता था, भाई बहन के साथ लगे हुए थे, इधर उधर से चल रहा था। यहाँ पे चाचा के साथ सेटिंग चल रही है भाई रनेरा की, उसकी जो बेस्ट फ्रेंड है उसके बाप के साथ निकल गई। मतलब कुछ भी सही नहीं चल रहा है, तुम रिश्ते सुलटाते सुलटा रहे तुम्हारी सुलट जाएगी भाई, इतना कॉम्प्लिकेशन है इसमें। और उतना ही ग्रोसी है ये मूवी, मतलब भयंकर से भयंकर एक्ट इसमें दिखाया गया है, बवाल से बवाल चीज़ें की गई है जो कि तुम बहुत इंजॉय करोगे। ये ऐसी वेब सीरीज़ है ना जिसने भर भर के माल मटेरियल डाला गया है। फर्स्ट सीज़न में तो बहुत ही ज़्यादा डाला गया था, सेकंड सीज़न में कितना डाला गया है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। बात करें इसके ट्रेलर की तो ट्रेलर काफ़ी मज़ेदार लग रहा है। जब वो बोलता है फक डिग्निटी तो उसमें एकदम ऑरा लगता है भाई, चीज़ों को एकदम डीमन टारगेरियन जो है वो एकदम बवाल रूप में लेके जा रहा है कि भाई वो फुल क्लियर है कि मार देना है सबको और उसको हथियाना है अपना सिंहासन। अब वो सिंहासन रेनेरा को देता है या नहीं, या एलिसेंट जो कि कुछ ले दे करके माल सेटल कर सकती है, क्या कर सकती है वो देखते हैं, और क्या कुछ देना पड़ेगा उसको, तुम समझ रहे हो ना लोगों को, ताकि वो चीज़ें सेटल कर सके, तो ये देखना पड़ेगा। पिछली बार तो भाई एक बंदा था जो उसका पाँव देख देख करके बहुत कुछ कर रहा था, इस बार कौन क्या देख रहा है ये भी देखने वाली बात होगी। डीमन वहीं पे बहुत कुछ कर सकता है भाई, वो अपनी भांजी के साथ तो शादी कर चुका है, बहुत बच्चे भी पैदा कर चुका है, क्या वो अपनी भांजी को धोखा देगा, यानी कि अपनी पत्नी को धोखा देगा? बहुत कंफ्यूजन है भाई उसका। फिर रनेरा का जो एक पगला आशिक है जिसका इस्तेमाल करके रनेरा उसको छोड़ दी, वो क्या करेगा, वो किस हद तक जाएगा रनेरा के लिए, ये भी देखने वाली बात होगी। बहुत कुछ कॉम्प्लिकेशन, बहुत ही बहुत कुछ सवाल है जो सीज़न वन छोड़ के गया था, अब उसके जवाब मिलेंगे। क्या वो अपने बेटे का बदला लेगी, और लेगी तो कैसे लेगी भाई, ये सारी चीज़ें ना एक बहुत ही ग्रैंड डेस्टिनी पे जाने वाली है। मुझे पहले लगता था कि game of thrones ही हद से आगे जा चुका है, but house of the dragon ने तो उसका भी हद पार कर दिया है। इसमें तुम जो इमेजिन कर सकते हो वो चीज़ दिखाया जाता है और देख करके तुम चौचक हो जाओगे। बट इसकी बेस्ट पार्ट यही है कि सेक्सुअल कंटेंट तो है ही है इसमें, इसके साथ साथ इसकी स्टोरी भी बहुत सॉलिड है। मतलब सब कुछ देख करके तुमको इतना मज़ा आएगा कि तुम अपने आप को होल्ड ही नहीं कर पाओगे, मतलब देखने से, आगे एपिसोड देखने से, बाकी कुछ और मत समझो।
इसमें एक्टिंग भी टॉप नॉच है, कैरेक्टर्स भी टॉप नॉच हैं, इसकी कहानी भी टॉप नॉच है और वो तो टॉप नॉच है ही है। एक बात तो माननी पड़ेगी कि जॉर्ज आर आर मार्टिन की जो सत्ता की भूख दिखाई है, जिस जैसे उसने जो सत्ता के लिए जद्दोजहद दिखाई है, लोगों का संघर्ष दिखाया है, वो बहुत ही यूनिक तरीका है। और उन्होंने बोला था कि उन्होंने एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री से भी इसका इंस्पिरेशन लिया था। तो मुझे लगता है भाई कि क्या होता होगा यार एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री में, मतलब राजा तो थे हमारे यहाँ भी, कुछ कुछ हरामी राजा हुआ करते थे, बट चलो किसी ने कहीं तो इंस्पिरेशन लिया। बाकी सत्ता की बात करूँ, जंग की बात करूँ, जद्दोजहद की बात करूँ, प्यार की बात करूँ, नफरत की बात करूँ, वो सब इसमें भर भर के दिखाया गया है। हर किसी को लालच है उस आयरन थ्रोन की, हर किसी को चाहत है वो सेवन रेल्म्स पे राज करने की। क्या ये लोग कर पाएंगे, किसके हाथ में सत्ता जाएगी और इस मुट्ठल का क्या होगा, वो भी देखने वाली बात होगी। मैं जनरली जो होप कर रहा हूँ वो होप कर रहा हूँ रेनेरा और एलिसेंट के फेस ऑफ का, क्योंकि रेनेरा का बेटा मर चुका था पिछले इसमें और एलिसेंट की बेटी ने मारा था उसको। अब ये लोग कैसे फेस ऑफ करेंगे एक दूसरे को, क्या कुछ करेंगे एक दूसरे के साथ, वो देखने वाली बात होगी। नफ़रत की हदें कहाँ तक जाएंगी ये भी देखने वाली बात होगी। जो एक ज़माने में बेस्ट फ्रेंड हुआ करते थे, अभी इतने चौचक तगड़े किस्म के दुश्मन बन चुके हैं, वो क्या करेंगे ये भी देखने वाली बात होगी। ये सारी सत्ता का खेल चलता रहेगा और हम ऐसे ही इसको एंजॉय करते रहेंगे। दर बदर ये सीरीज़ बनती रहेगी और हमें मज़ा आता रहेगा दोनों ही तरीके से। अगर तुमने ये वेब सीरीज़ नहीं देखी है, सीज़न वन इसका नहीं देखा है, तो जियो सिनेमा पे अवेलेबल है। अंबानी चचा भी सस्ते में दे रहे हैं, वहाँ पे जा कर के देख लो। और गलती से भी अपने पेरेंट्स के साथ मत देखना, क्योंकि समझ सकते हो ना कि क्यों नहीं बोल रहा हूँ मैं। उसमें बहुत कुछ ऐसा है जो कि तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हारे साथ नहीं देखना चाहेंगे और शायद तुम भी नहीं अपने पेरेंट्स के साथ देखना चाहोगे, और बहुत कुछ बातें भी ऐसी है। तो यही था review house of the dragon season 2 का। तुम्हें कैसा लगा Trailer कमेंट करके जरूर बताना। मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। 3000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं, 4000 कंप्लीट करने हैं, तो सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब कर दो। मिलते हैं किसी और मजेदार वीडियो में। Take care, bye bye.